लोगों के लिए होंगे उनकी पापा घोस्ट, पर मेरे पापा है मेरे सबसे अच्छे दोस्ट, उनसे कोई बात छुपा सबो, भड़ा ऐसा हो सकता है क्या, चेहरा देखकर मेरा, मेरे दिल का हाल समझ लेते, चोड दिल पे लगी है, या माथा फूटा है, ये भी पकड़ ले बड़ा अजीब सा करेक्शन था, जोट मैं बोलता, सच पता उन्हें चल जाता, जब पकड़ लेते हैं मेरा जोट, तो मुझे डाटते नहीं, बलकि बगल में बठाकर, बड़े प्यार से समझा दिया करते थे, उन्हें मुझसे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, मैं बस उ पीच में खड़ा कर स्कूल छोड़ने जाया करते थे, अगर मुझे किसी ने डाट दिया, तो उनकी क्लास लगाने पापा स्कूल पो वज्याया करते थे, लोगों के लिए होंगे पापा घोस्ट, पर मेरे पापा है मेरे सबसे अच्छे दोस्ट, उन्होंने मुझे पढ़ मैं क्या बनूगा अपने जीवन में और वो बोलते ये तो तुम तै करो कि तुम्हें आगे क्या करना है, बस जो भी करना उसमें अपनी पूरी जान डाल देना, अपने जीवन में हमेशा अपने डिसिजन्स की रिस्पेक्ट करना, ये बहुत जरूरी है, बागे तुम मारा दिल कहेगा, तो करो, मैं तुम्हें नहीं लोखूंगा, बस कभी गिवब मत करना, और कभी टेंशन मत लेना, वै हूना, तुष से बड़ा, तेरे पीछे खड़ा, बिल्कुल तेरे साय की तरह, वो जाहे भले ही कितनी तक्नीफों में हो, पर जहरे पे एक मुस्कान र उनमें कोई जादू सा आ जाता हो, जिनके हाथ से मिले 10 रुपए, सेवा इतना खुश होता था, इतना खुश होता था, इतना खुश होता था, वानों पूरी दुनिया खरिद दूगा, उनके साथ चाय की चुस्कियों का अलग ही मज़ा था, वो अखबार की खबरें कर उन्हें रोस्ट करना, और मा के बेकार जोक्स पर भी हम दोनों का खुल करना, अरे बेलन पढ़ेंगे जल्दी हस बेटा, मेरे पापा दुनिया के बेस पापा थे, और मुझे उपर गर्व है, उनकी दी हर सीख, आज भी मेरे साथ है, बिलकुल मेरे साई की तरह, लोगो के लिए होंगे उनके पापा घोस्ट, पर मेरे लिए तो थे, वो मेरे सबसे अच्छे दोस्त, वो मेरे सबसे अच्छे दोस्त, आपकी आपके बापा के साथ पेस्ट पोवेंट्स कौन से हैं, मुझे पोवेंट्स करके बताईए, और अगर आपको यह कविता पसंद आई ह तो इसे लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेड़ा वरना आप ऐसी और भी कविताय मिस्ट कर जाएंगे